उत्तर प्रदेश इस समय सियासी से एपिसेंटर बना हुआ है। जैसे कि यहाँ की जनता कहती है, मुस्कुराएँ, आप लखनऊ में हैं। इस वक्त राजधानी में हर विधानसभा की दावेदारी हो रही है, पर अफसोस भाजपा कैंडिडेट उम्मीदवार कई बार लड़े मोहनलालगंज विधानसभा से, पर वहाँ पे कमल का फूल नहीं खिला। इस बार भावी प्रत्याशी दावेदार रोहित चौधरी मोहनलालगंज सीट से खूब जोर अपने चुनाव को तैयारी में लगे हुए हैं। अगर भाजपा इनको टिकट देती है तो ये भाजपा का परचम लहराएँगे। विधानसभा में कई एक उम्मीदवार इस विधानसभा से चुनाव लड़े हैं, पर अफसोस की बात यह है कि विधानसभा में मोहनलालगंज क्षेत्र के एक भी विधायक नहीं जीत पाया है बीजेपी से। आखिर ऐसा क्यों? जनता क्यों नहीं इस मुद्दों को नहीं समझ पाई? या भाजपा इतनी बहुमत से सरकार बनाई थी, उसके बाद भी आज तक मोहनलालगंज सीट पे बीजेपी का झंडा नहीं लहर पाया है। आखिर क्यों ऐसा हुआ? हमारे साथ मौजूद है रोहित चौधरी जी। आइए जानते हैं कि ये मोहनलालगंज सीट से दावेदारी करने के लिए इनका क्या नेतृत्व है, किस बेस पे काम करेंगे, किस ज़मीनी स्तर से जुड़ना जुड़ के जनता को खुश करेंगे जो बीजेपी का पल्ला भारी कर सके। रोहित जी नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। बताइए जनता को अपने विधानसभा में आप किस प्रकार काम करना चाहेंगे?
नमस्कार, आपके सभी दर्शकों को बहुत बहुत मैं नमस्कार करता हूँ। और जैसा कि मोहनलालगंज की आपने बात कही, मोहनलालगंज सुरक्षित सीट है और अनुसूचित जाति से ये संबंध रखती है और मैं भी इस बार तैयारी कर रहा हूँ, जनता के बीच जा रहा हूँ, जनता को अपना परिचय दे रहा हूँ और जो भी कल्याणकारी सुविधाएँ केंद्र से और प्रदेश से जो भी जनता के बीच में आनी चाहिए उन सब के बारे में जनता को जागरूक कर रहा हूँ और जनता के बीच में सरकार की योजनाओं का प्रचार कर रहा हूँ।
जैसे कि इस समय बीजेपी में कई एक गद्दावर नेता, बड़े-बड़े नेता पार्टी को छोड़ के जा रहे हैं, उसी बीच आप अपनी दावेदारी की तैयारी कर रहे हैं, आखिर ऐसा क्यों?
देखिए, जो पार्टी में जा रहे हैं उनका मुझे ऐसा लगता है कि वो अपने हितों की संपूर्णति के लिए पार्टी में आए थे और जैसा कि हम सब जानते हैं बीजेपी एक राष्ट्रवादी पार्टी है, एक देश प्रेमी पार्टी है। यहाँ पर हर कार्यकर्ता अपने स्वार्थ को ना आगे रखते हुए देश को आगे रखता है, राष्ट्रहित की बात करता है, राष्ट्र में काम करने का संकल्प लेता है, ना कि खुद चुनाव लड़ने का। और चुनाव लड़ने की बात तो ये हमारी इच्छा है, हम लड़ना चाहते हैं, लेकिन अगर पार्टी हमें नहीं मौका देती है, किसी और को मौका देती है, तो हम उसी ताकत से और उसी ऊर्जा के साथ जो भी पार्टी के द्वारा घोषित प्रत्याशी होगा उसको हम जिताने का पूरा प्रयास करेंगे।
जैसा कि हम सब जानते हैं कि रोहित चौधरी जी को मैं खुद पर्सनली काफ़ी सालों से जानता हूं, ये अच्छे व्यक्ति हैं, अच्छा कार्य करते हैं, काफ़ी इन्होंने बड़े-बड़े कार्य किए बीजेपी के लिए। आखिर विधानसभा में इस बार इनको टिकट नहीं दिया और दूसरे प्रत्याशी को टिकट देंगे तो उसके लिए जानते हैं कि उसके लिए सहयोग कैसा मिलेगा?
बिल्कुल, मैं पूर्ण रूप से उनका सहयोग करूंगा क्योंकि हम बीजेपी के राष्ट्रवादी कार्यकर्ता हैं, हमें प्रत्याशी से मतलब नहीं है, हमें कमल का फूल खिलाना है।
क्या बात कही आपने, लेकिन जिस तरह से लोग पल्ला झाड़ के चले जा रहे हैं, पाँच साल का सफ़र तय कर चुके हैं, उसके बाद अब बीजेपी छोड़ के जा रहे हैं, आखिर इनके पीछे रीजन क्या हो सकता है?
मैं बताया ना कि इनका खुद का स्वार्थ नहीं पूर्ण हो पाया होगा और ऊपर के नेता आ रहे हैं, जा रहे हैं, उससे जनता को या कार्यकर्ताओं को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। जनता माननीय मोदी जी के साथ है, जनता माननीय योगी जी के साथ है और जैसा कि आप देख रहे हैं काशी का नज़ारा क्या हो गया है, अयोध्या का नज़ारा क्या हो गया है, जनता इस वक्त पूरी भगवामय हो चुकी है और मोदी और योगी के नाम पे झूम रही है। तो ऐसे स्वार्थी लोग अगर पार्टी में आए या पार्टी से जाते हैं, इससे जनता के बीच में कोई इसका सरोकार नहीं है, क्योंकि जनता पूर्ण रूप से अपना दिल जो है भारतीय जनता पार्टी को, माननीय मोदी जी को, माननीय योगी जी को दे चुकी है और जनता जानती है कि योगी ही उपयोगी हैं।
तो आपको क्या लगता है कि दोबारा सरकार फिर योगी बना रहे हैं?
350 प्लस
ये जेन्युइन है, एकदम सही कि बना रहे हैं?
ये जेन्युइन है। उत्तर प्रदेश फिर से एक बार भगवामय होने जा रहा है, लखनऊ की विधानसभा पे एक बार फिर भगवा लहराने जा रहा है।
जैसे कि एक कहावत कही गई है कि जो राम को लाए हैं वो पूरी करके बताएँ जरा मुझे।
जो राम को लाए हैं हम उनको लाएँगे, यूपी में हम फिर से योगी जी को मुख्यमंत्री बनाएँगे।
देखिए, बहुत बड़ी बात कही गई है, ये कई जगह सुनने को मिला है कि जो राम को लाए हैं हम उनको फिर से लाएँगे, यूपी में हम फिर से भगवा लहराएँगे। और इसी तरीके से अगर ये काम करते रहेंगे तो मुझे लगता है कि भाजपा इनको टिकट देगी, क्योंकि ये वास्तव में एक ऐसे उम्मीदवार हैं जो जनता का दिल जीत सकते हैं। आपको क्या लगता है कि जनता आपको सपोर्ट करेगी?
निश्चित तौर पे सपोर्ट करेगी। अगर कोई भी व्यक्ति अगर अपने इरादों को जनता के बीच में रखता है और एक जनता की जन, जनता के लिए काम करने के लिए अगर क्षेत्र में आता है और जनता के विषय में सोचता है, जनता की चिंता करता है, अपने लोगों की चिंता करता है, तो जाहिर सी बात है कि व्यक्तित्व में कहीं ना कहीं वो प्रभाव करता है और जनता भी समझदार हो चुकी है। वो जानते हैं कि हाँ, जो व्यक्ति हमारे सामने आया है वो कौन सी बात सच करके दिखाएगा या सिर्फ कह रहा है, तो जनता निपुण हो चुकी है।
अच्छा, चुनाव जब से आया है या उससे पहले आप अपनी विधानसभा में कभी इस क्षेत्र में कितनी बार गए होंगे, लोगों से मिले होंगे?
मुझे लगता है कि मैंने गिनती तो नहीं की है, लेकिन मुझे लगता है शायद ही कोई ऐसा दिन होता हो कि जब मैं अपनी विधानसभा में भ्रमण ना करता हूँ।
लगातार मतलब जोर जारी है।
लगातार लगातार मैं अपने लोगों के बीच में हूँ, अपने विधानसभा में हूँ, अपने पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं के साथ संपर्क में हूँ।
चलिए, आप देख रहे थे रोहित चौधरी जी को हमारे साथ, इसी तरीके से जुड़े रहिए, आगे भी आपको हर तरीके से हर चेहरे से रूबरू कराएँगे। मैं एम ए कुरैशी, कैमरामैन नीरज के साथ, लखनऊ।